युवराद सिंग के बाद अब टीम इंडिया के तेज गेंद बाद इशांच शर्मा भी शाधी के बंधन में बन गए हैं इशांच शर्मा ने शुक्रुवार को बास्केट बोल खिलाडी प्रतिमा सिंग के साथ साथ फेरे लिए वहीं शाधी की सारी रसमें गुरगाओं के एक फार्म हाउस में संपन हुई इस दौरान शांथ ने रेट और गोल्जन कलर की शेरवानी पहन रखी थी तो वहीं प्रतिमा पीले रंग के शाधी के जोड़े में दिखी आपको बता दे कि प्रतिमा सिंग वारण असी के रहने वाली है और इंजियन विमन्स नेशनल बास्केट बोल टीम के खिलाडी है प्रतिमा पांच बहनों में सबसे छूटी है उनकी सभी बहने भी बास्केट बोल खिलाडी है और ये खुद भी राश्ट्रिया और पर खेल चुकी है देश के बास्केट बोल जगत में ये सबी भेने सिंग भेनों के नाम से मशूर है आपको बता दे किस साल 19 जून को इशान्त और प्रतिमा ने सगाई की थी जिसके बाद कल दोनों ने साथ फेरे लिए गुरगाओं में धूमधाम से हुई इस शादी में बधाई देने के लिए टीम इडिया के वन टे कैप्टन महिंदर सिंग धूनी पहुंचे इसके अलावा युवराज सिंग ने भी शादी में शरकत की हाला कि धूनी और युवराज दोनों की पत्निया इस शादी समारों में उनके साथ नहीं दिखी वही रसलर योगेश्व इसको अपना जीवन साथ ही बनाया है तो वहीं इशान की पसंद एक खिलाडी ही बनी देखते रहे ही डी बिलाइफ